अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
कुकर का ढक्कन भी ना तीन चार दफ़ा खोल के मैंने दोबारा लगाया है। एक्चुअली ये सीटियाँ नहीं सी मारता, मुझे लगता है इसकी रबड़ ख़राब हो गई है। और मुझे पता है आप लोगों ने एक चीज़ नोट की होगी, ਕੰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਨਾ ਮੈਂ ਆਹ ਰੈਸਪੀ ਦਾ ਵੀ ਪੰਗਾ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। हैरान हुई और दिल फड़ के परेशान हुई और मेरा भरम भी टूट गया। मुझे ये भरम था कि मैं शायद ਨਿੱਕੀ ਮੋਟੀ सेलिब्रिटी बन ही गई हूँ। ਤੇ ਮੇਰਾ ਛੋਟਾ ਭਰਾ ਮੇਰੀ ਗੁੱਡੀ ਦੇ ਪੁਰਜ਼ੇ ਪੁਰਜ਼ੇ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਦੀ ਉਹਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਤੋੜ ਦਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਕਦੀ ਉਹਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ। इलेक्ट्रिक बीटर तू कैसे दिन काम आएगा। तो इसी के साथ मैं इसको ना बीट कर लेती हूँ अच्छे से। अब घोटने से घोटूंगी तो मेरी बाँह दुखने लग जाएगी। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो शुरू करते हैं एक और इंटरेस्टिंग सा व्लॉग। सुबह की रूटीन से ही आज का इंटरेस्टिंग सा व्लॉग स्टार्ट करूंगी। आज हमारे घर बनने वाला है daleem, उसकी भी हल्की फुल्की सी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी।
भी धोया धोया है।
अच्छा, ये है अभी गाइस चावल हैं, दाल मश मा, माश मूंगी और क्या था, चने की और मसर और चावल।
मसर। गंदम भी डलती है लेकिन वो फिर बहुत लंबा हो जाएगा।
गंदम अब हम कहाँ से लाएं गाइस, हाँ हमारे घर नहीं है।
हमारे पास है नहीं।
तो इसके अलावा बीफ बीफ या चिकन जो मर्जी डाल लो।
हाँ, बीफ।
मैं इस तरह की मुश्किल रेसिपी नहीं बनाती, मेरे को इतने स्यापे नहीं होंगे। तो ये छोटी भाभी बना रही हैं और मैं उनसे पूछ रही थी कि इसमें क्या क्या डलना है। चार तरह की दालें डाली हैं, मूंगी, मसर, माश और चना दाल। इसके अलावा चावल डाले हैं और गंदम भी कह रही थी डलती है, लेकिन हाँ, गंदम ਹੁਣ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਈ ਹੈ, गंदम नहीं ਅਸੀਂ ਪਾਈ। बाकी ਚਾਰੇ ਦਾਲਾਂ ਭੇਂ ਕੇ ਰੱਖਤੀਆਂ विद चावल। तो इसके अलावा चिकन डालना है, चिकन में बना लें, बीफ में बना लें, ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਮੌਜੂਦ ਆ ਉਹੀ ਪਾ ਲਓ। ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਇੱਕ ਪੈਕਟ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਹੀ ਪਿਆ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਪਾ ਲਿਆ। इसके अलावा थोड़ी सी यखनी भी ये फ्रीज़ हुई हुई थी, वो भी इसके अंदर ऐड कर दिया है और एक बड़ा सा प्याज काट लिया है। बीफ को वावा सारे पानी के अंदर गला लेना है। कुकर का ढक्कन भी ना तीन चार दफ़ा खोल के मैंने दोबारा लगाया है। एक्चुअली ये सीटियाँ नहीं सी मारता, मुझे लगता है इसकी रबड़ ख़राब हो गई है, अब ना इसको चेंज करवाना पड़ेगा। तो बीफ गल चुका है, वैसे है पोरा की है। फाइनली प्याज भी काट लिए हैं जो daleem के अंदर डलने हैं। कुछ लोग इसे daleem कहते हैं और कुछ लोग haleem कहते हैं, पता नहीं इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो आप लोग बताइएगा कि आप लोग daleem कहते हैं या haleem कहते हैं। और हमने ये daleem उस घर भी लेकर जाना था। एक्चुअली असरा भाभी भी ज़रा बिज़ी थी, उन्होंने साग का पंगा लिया हुआ था। भाई कह रहे थे कि अभी साग बना के रख लो तो तीन चार महीने चल जाएगा, क्योंकि फिर सीज़न ख़त्म हो जाना है। ਤੇ ਉਹ ਸਾਗ ਬਣਾਉਣ 'ਚ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀ, ਕੋਈ 10-15 ਕਿਲੋ ਸਾਗ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਗਵਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ daleem ਬਣਾ ਕੇ ਨਾ ਉੱਧਰ ਹੀ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਡਿਨਰ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਵਿਚਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਵੇਲ ਲੱਗਾ ਹੋਣਾ ਕਿ ਉਹ ਹਾਂਡੀ ਰੋਟੀ ਕਰਨ। ये जो मसाला है ना, इसके अंदर बीफ भी डाल दिया है जिसके छोटे छोटे रेशे किए हैं। तो अब टमाटर को ग्राइंड करके वो भी इसके अंदर ऐड किया है। पहले भी थोड़ा सा ऐड किया था, बाद में भी थोड़ा सा ऐड किया।
ਕੰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਨਾ ਮੈਂ ਆਹ ਰੈਸਪੀ ਦਾ ਵੀ ਪੰਗਾ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਰੈਸਪੀਆਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਲਾਣੀਆਂ ਹੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਚੈਨਲ 'ਤੇ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਚੈਨਲ ਡਾਊਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇੰਨੇ ਚਲਾਕ ਆ ਨਾ, ਪਿਆਰੀ ਆਡੀਅੰਸ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ asma rani vlogs ਤੇ ਵਲੋਗਸ ਵੇਖਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਰੈਸਪੀਆਂ ਚੱਜ ਨਾਲ ਵੇਖਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। तो मैंने भी रेसिपी ही लगानी है, व्लॉग्स देखने हैं तो मेरे इस चैनल को ज्वाइन कर लें, asma rani's life। पहला व्लॉग लगाने के बाद ना मैं बेचारी मासूम यही सोच रही थी कि तीन चार हज़ार व्यूज़ तो आराम से ही आ जाएंगे, पहला भी इन्ने आ ही जाते आ। तो बाद में मैं तो शौक हो गई कि हैं सिर्फ 400 लोगों ने वेख्या, वो भी मेरी पुरानी सहेलियाँ, मतलब जो पुरानी मेरी सब्सक्राइबर्स हैं, जो मुझे बहुत अच्छी तरह जानती हैं, मेरी बहुत पक्की सब्सक्राइबर्स हैं, मेरे व्लॉग्स पसंद करती हैं, वही मेरे चैनल पे आई हैं। सिर्फ 400 लोगों ने मेरी वीडियो देखी। तो मैं बहुत ज़्यादा हैरान हुई और दिल फड़ के परेशान हुई और मेरा भरम भी टूट गया। मुझे ये भरम था कि मैं शायद निक्की मोटी सेलिब्रिटी बन ही गई हूँ, लोग मुझे पसंद करते हैं, मुझे कहते हैं व्लॉगिंग लगाया करो, व्लॉग्स लगाया करो, ਅਸੀਂ ਵੇਖਾ ਵੇਖਿਆ ਕਰਾਂਗੇ, तो लेकिन कोई भी ਵੜਿਆ नहीं मेरे चैनल पे। खैर इट्स ओके। अच्छा, ये जो ऊपर भुक्का हुआ था ना, ये ज़ीरा धनिया पाउडर था, तो मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इसके अंदर ना कोई कोई दाल का दाना भी था और इसकी कंसिस्टेंसी वैसी नहीं हुई जैसी daleem की होती है। तो मैं कहा इलेक्ट्रिक बीटर तू कैसे दिन काम आएगा, तो इसी के साथ मैं इसको ना बीट कर लेती हूँ अच्छे से। अब घोटने से घोटूंगी तो मेरी बाँह दुखने लग जाएगी, तो मैंने कहा इसी की मदद लेती हूँ। इसी के साथ ही मैंने अच्छे से बीट कर लिया और प्याज को भी ब्राउन होने के लिए रख दिया है, क्योंकि लास्ट में daleem जब रेडी हो जाता है तो आपको पता है कि प्याज ऊपर डाल के खाया जाता है। इसके अलावा मैंने तड़का भी लगाना था प्याज का। ये जो हमारा कुकर है ना काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो ये जो दालें थी ना काफ़ी नीचे ही थी, हाफ कुकर था, लेकिन आधा मेरा बीटर ना कुकर के अंदर ही चला गया। ये कुकर ना हमने आलिया आपी से मंगवाया था, तब मामा ज़िंदा थी, अल्लाह पाक उनको जन्नत नसीब करे। तो अम्मी कहती ਮੁਲਤਾਨੋਂ ਕੁੱਕਰ ਲਿਆਣਾ ਜਿੱਥੋਂ ਤੂੰ ਆਪਦਾ ਲਿਆਈ ਸੀਗੀ। ਤੇ ਆਲੀਆ ਆਪੀ ਵੀ ਦੇਗ ਜਿੱਡਾ ਕੁੱਕਰ ਚੁੱਕ ਲਿਆ ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਬਰਾਤ ਦਾ ਖਾਣਾ ਪਕਾਣਾ ਹੁੰਦਾ। तो हमने वैसे एक छोटा भी अब लेना है कुकर, और ये बहुत बड़ा है, वैसे है बहुत अच्छा है, इसकी रबड़ बस ख़राब हो गई है, वो चेंज होने वाली है। वैसे ओवरऑल ना ये अच्छा रहा है। तो मिक्सचर के अंदर जो है वो दालें भी ऐड कर दी हैं। तो बहुत ਭਾਰਾ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਉੱਤੇ ਫਿਰ ਰੱਖਤਾ, मेरी तो बाँह में ना हल्का हल्का दर्द भी शुरू हो गया था। और मुझे पता है आप लोगों ने एक चीज़ नोट की होगी कि आपने जो मीट डाला है वो बहुत कम है। जी बिल्कुल वो बहुत कम है। एक्चुअली हम बनाने लगे थे दाल, फिर आइडिया है कि दाल की जगह daleem भी बना लेने तो उधर भी ले जाएंगे। बीफ एक्चुअली पड़ा ही इतना था तो इसलिए हमने वो ही डाल लिया, क्योंकि ए, दो हिस्से दालों के होने चाहिए और एक हिस्सा मीट का होना चाहिए, चाहे चिकन हो या बीफ हो या मटन हो, तो ज़्यादा ही अच्छा लगता है। चिकन के जो रेशे रेशे नज़र आते हैं ना, मुझे वो वाला daleem ज़्यादा पसंद है कि चिकन भी थोड़ा हल्का हल्का ना नज़र आ रहा हो और रेशे जो होते हैं। इसका कलर लाइट था तो थोड़ी सी हल्दी भी मैंने ऐड की और नमक थोड़ा कम था तो मज़ीद मैंने थोड़ा सा नमक भी इसके अंदर ऐड किया।
ਤੇ ਗਾਇਜ਼ ਆ ਨਾਲੋਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਰੈਸਪੀ ਵੀ ਸ਼ੂਟ ਕੀਤੀ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਆ ਰੈਸਪੀ ਖਵਾਵਾਂ ਕਿਹਨੂੰ। ਸਾਡੇ ਘਰ 'ਚ ਕੋਈ ਵੀ ਆਇਲੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬਦਲੇ ਮੈਂ Ramzan ਦੀ ਰੈਸਪੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਆ।
ਮੈਂ ਇਕੱਲੀ ਖਾ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ।
ये जो मैं हाफ मून की रेसिपी दिखा रही हूँ ना, ये भी मैं साथ साथ शूट कर रही थी, एट अ टाइम ये दोनों काम हो रहे थे। तो daleem ऑलमोस्ट डन होने वाला है, बस लास्ट पे अब मैं तड़का लगाने लगी। ब्राउन किया हुआ प्याज जो है वो आधा मैंने निकाल दिया, आधा फ्राई पैन के अंदर ही है और लहसुन अदरक का ये पेस्ट है। तो अब अच्छे से इसको मिक्स करके बस इसी का मैं तड़का लगाऊंगी। तड़का आप अपनी मर्ज़ी का लगा सकते हैं, कुछ लोग ज़ीरे का भी लगाते हैं और कुछ जो गोल मिर्चें होते हैं ना लाल कलर की उसका भी लगाते हैं। तो ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਲੱਗਦਾ ਉਹੀ ਲਾ ਲਿਓ, ਤੜਕਾ ਤੜਕਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। daleem हमारा रेडी हो चुका है। अब हम भाई की तरफ जाएंगे, उस घर जाएंगे। तो शीशे के बाउल में ही मैं ये daleem डालूंगी क्योंकि गरम गरम चीज़ जो है वो प्लास्टिक के बर्तन में नहीं डालनी चाहिए। daleem के लिए कुछ रोटियां जो है हम घर में बना लेंगे और कुछ बाहर से भी मंगवा लेंगे। आपको पता है कि वाइट कलर की रोटी बड़ी अच्छी लगती है।
खा ले, खा ले, खा ले। नहीं इतनी मिर्ची नहीं है मिर्ची। हम्म।
शक्लों वैसे ना daleem ਜਿਹੜਾ ਵਾ दाल ही ਲੱਗਣ ਡਿਆ ਵਾ, तो खैर इट्स ओके क्योंकि चिकन कम है ना, इसमें मीट कम है तो इसीलिए ऐसा लग रहा है। और यहाँ पे असरा भाभी जो है वो रोटियाँ बना रही है। मैंने कहा मैं आपकी हेल्प करती हूँ, तो दूसरा तवा भी रख लिया है। मैंने कहा मैं सेकती जाती हूँ, आप बनाती जाएँ, जिस ज़रा जल्दी हो जाएगी। तो daleem के साथ आपको पता है कि लवाजमात लाजमी होते हैं, उसके बगैर मज़ा ही नहीं आता daleem का। तो इसमें लेमन है, सब्ज़ मिर्चें हैं, ब्राउन किया हुआ प्याज है, दरमियान में चाट मसाला है और एक साइड पे सब्ज़ धनिया है। तो ये सारा कुछ डाल के अगर daleem खाए ना तो बहुत मज़ा आता है। daleem अगर मज़ेदार भी ना ना होए तो आ लवाजमात उत्ते पा लो तो मज़ेदार हो जाता। अच्छा, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और जो मेरे चैनल पर न्यू है काइंडली वो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकॉन है, बेल आइकॉन लाजमी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट व्लॉग का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल सके, आप देख सकें, एंजॉय कर सकें। तो यहाँ मैं दिखा रही थी दोनों तरह की रोटियाँ हैं, daleem है, लवाजमात है और इसके बाद हम लोगों ने चाय पीनी है।
इधर इधर मुँह करें दोनों, हेलो हाय करें। नहीं करते। हाय ज़ैन उसको ना तंग करो।
घर के जो बड़े बच्चे होते हैं ना वो छोटे बहन भाइयों को ना, छोटे बच्चों को इतना तंग करते हैं ना, पता नहीं ਸਾਡੇ इतना करते इन्होंने तंग करके खरा एनर्जी मिलती है, या आप लोगों के बच्चे भी ऐसा करते होंगे। खाना वगैरह हम लोगों ने खा लिया था और बर्तन उठाए तो अज़का भाभी कह रही थी कि मैं बर्तन भी साथ ही वॉश कर देती हूँ क्योंकि बड़ी भाभी जो है असरा भाभी चाय बना रही थी, तो मैं बस इनको ना देख रही थी, बातें कर रही थी। भाभियाँ किचन में होना फिर मैं भी किचन में आ जाती हूँ, ज़रा गपशप करते रहते हैं और साथ साथ काम भी होता रहता है। मैं भाभी को कह रही थी कि चाय हम लोग ना घर जाकर ही पियेंगे क्योंकि काफ़ी टाइम हो चुका था, ग्यारह होने वाले थे रात के। तो कह रही थी नहीं नहीं चाय पी कर ही जाना है। भाई लोग भी बैठे ना आपस में गपशप कर रहे थे। ਇਹ ਦੋਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਤੂੰਗੜੇ ਆ ਨਾ ਨਿੱਕੇ, ਇੰਨਾ ਸਤਾਣ ਡਿਆ ਸੀ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ। ਫਿਰ ਭਾਈ ਨੇ ਨਾ ਮੋਬਾਈਲ ਲਾ ਤਾ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆ ਕੇ ਨਾ ਖੜੋ ਗਏ ਮੋਬਾਈਲ ਦੇ ਆਰੇ ਲਾ ਕੇ। बच्चों को मोबाइल ना इतना अट्रैक्ट करता है ना, आजकल के बच्चों को स्पैशली। ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਦੌਰ ਸੀਗਾ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਗੁੱਡੀਆਂ ਪਟੋਲਿਆਂ ਨਾਲ ਖੇਲੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਗੁੱਡੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ, ਇੱਕ ਹੀ ਗੁੱਡੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ ਤੇ ਮੇਰਾ ਛੋਟਾ ਭਰਾ ਮੇਰੀ ਗੁੱਡੀ ਦੇ ਪੁਰਜ਼ੇ ਪੁਰਜ਼ੇ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਕਦੀ ਉਹਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਤੋੜ ਦਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਕਦੀ ਉਹਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ, ਤੇ ਸਾਡੀ ਲੜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਹੀ ਗੁੱਡੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਖਰਾਬ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ। फिर कोई भी पीस बचना ना, हम लोगों के मामा कपड़े सिलाई करती होती थी ना, जो पीस बच जाता था फिर मैं अपनी गुड़िया के ना कपड़े उससे सिलाई करवाती थी।
ये छोटी अस्मा फूफो है, <laughs> मेरी कैप पहनी है, फिर प्यारी सी डोल है, नहीं पाली लग रही है मत का। हेलो बोल दे, हेलो बोले अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चलो लेट्स गो।
अब नेक्स्ट डे हो चुका है तो असरा भाभी इधर ही आई हुई थी, मुझे नहीं था पता अज़का भाभी भी आई हुई हैं। तो अलीशा बाहर निकली ना, इसे ज़ियान की आवाज़ आ गई तो कह रही थी फुप्पो मैंने छुप जाना है।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कहाँ जा रहे हैं?
कहीं नहीं जाना।
<laughs> देख लिया ना।
अब मैं जब भी आएंगे ना।
ज़ियान को ना मोबाइल देना अब बंद कर दिया है। पहले ना ये बहुत ज़्यादा यूज़ करता था, मतलब गेम्स वगैरह खेलता रहता था, तो अब भाभी ना इसे मोबाइल नहीं देती। तो ये बहाने से ऊपर है कि मैं अब्बू जी को ना दम करवान चला तो मैनू नज़र लगी है। तो ऊपर आकर ना अब्बू के मोबाइल पर गेम खेलने लग गया। एक्चुअली अब्बू भी कुछ नहीं ना कहते, अब्बू ने मैनू लाडला रखा है जिवें मैं रखा। मैं तो पहला दे दू दिंदी सी, लेकिन ਇਹਦੀ अम्मा ने स्ट्रिक्टली मना किया कि फुफ्फी इहनूं ना विगाड़ ते मोबाइल नहीं देना। पहले मैं इसे मोबाइल दे देती थी, छोटा सा मासूम सा मुँह बना लेता होता था, तो मुझे तरस आ जाता था, मैंने मोबाइल पकड़ा देना भी खेलो, तो गेम्स वगैरह कर लेता था। इसने ना तीन चार दफ़ा ऐसा किया कि मेरी ऐप्स ही डिलीट कर दी जो कि मुझे बहुत इंपॉर्टेंट थी। इंपॉर्टेंट इन अ सेंस के उस पर मैंने वर्क करना होता है। इसने फेसबुक मेरी डिलीट की, टिकटॉक भी डिलीट कर दी, इसके अलावा उर्दू डिज़ाइनर भी जिसमें मैं थंबनेल बनाती हूँ वो भी डिलीट कर दिया। तो मैनू तो चढ़ गया गुस्सा, मैं क्या ये मेरियाँ ऐपां किधर गई। मुझे ना पासवर्ड नहीं याद रहता, तो फेसबुक जब इसने डिलीट की ना, मैंने दोबारा जब इंस्टॉल की ना, लॉगिन करने लगी तो ज़ाहिर है पासवर्ड दोबारा लगाना पड़ना था, तो पासवर्ड मैनू याद नहीं सी। मैं कहा बैठे बैठे केड़ा यब पै गया, ते मैनू कंन हो गए कि अज तो बाद ना मोबाइल नहीं बच्चे नूं फड़ाना। तो अज सोनिया महारानी भी छुट्टी ते सी, उसकी अम्मी आई थी कहने कि आज सोनिया ने नहीं आना ते आपदा कम्म तुसीं आपे ही करो। ते मैं कहा चल नहीं अस्मा उठ जा ते घर साफ कर। ते व्लॉग भी हुण इत्थे ही एंड करदी हाँ, होर तुहानू की विखावां। तो उम्मीद करती हूँ आज का व्लॉग भी आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफिज़।